Hello everyone, good morning to all of you, welcome to logicpathshala. आज के इस video में हम कवर करेंगे 28 और 29 September के important current affairs के क्वेश्चंस। तो फ्रेंड्स, आज हम दो दिन का current affairs कवर करेंगे और सभी क्वेश्चन बिल्कुल इंपॉर्टेंट होंगे आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो video को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। साथ ही में फ्रेंड्स, video का जो pdf है वो आप लोगों को मिलेगा टेलीग्राम ग्रुप से, लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए फिर हम बिना देरी से शुरू कर देंगे मोटिवेशन कोट से। If you felt down yesterday, stand up today. अगर आपको लगता है कि आप कल यानी यस्टरडे में अगर आप थोड़ा आपको लगता है कि आपने कम किया है या आपको थोड़ा फेल डाउन लगे, आपको कुछ भी मतलब थोड़ा सा ऐसा लगे कि हाँ आपने ये काम पूरा तरीके से नहीं किया, तो ऐसा नहीं है कि आप उसे आगे नहीं कर सकते। स्टैंड अप, खड़े होइए, उसे आज करिए, कल पे ना टालिए कभी भी। तो इसलिए हमेशा ये कोशिश करें फ्रेंड्स कि आपका अगर कोई भी काम या आपका जो टारगेट आपने उस दिन के लिए सेट किया अगर वो अचीव नहीं कर पाए तो बिल्कुल डीमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। दोबारा से खड़े होइए। आप, आप फी-, आप, आपको ऐसा कभी लगा कि मैं फेल, फेलियर फेस करना पड़ा, लेकिन ऐसा नहीं है फ्रेंड्स कि फेलियर फेस करना पड़ेगा तो हमेशा ही वो चीज़ चलेगी। आप दोबारा से खड़े हो सकते हैं और फिर से आगे बढ़ सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम भी इस video में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट डे में हमारा पहला डे है वर्ल्ड रेबीज़ डे। तो फ्रेंड्स, वर्ल्ड रेबीज़ डे जो है ये 28 September को सेलिब्रेट किया जाता है। तो 28 September को हर साल सेलिब्रेट होता है ट्रिब्यूट देने के लिए लुइस पाश्चर को। तो लुइस पाश्चर कौन थे, तो ये भी ध्यान रखेंगे, ये इन्वेंटर थे फर्स्ट इफेक्टिव रेबीज़ वैक्सीन के। दुनिया में जो पहली प्रभावी रेबीज़ वैक्सीन है उसके आविष्कारक है, आविष्कारक थे लुइस पाश्चर। और इन्हीं की, इन्हीं को श्रद्धांजलि देने के लिए हर साल 28 September को वर्ल्ड रेबीज़ डे मनाया जाता है। अब अगर थीम की बात करते हैं तो फ्रेंड्स इसकी थीम है rabies one health zero deaths. Next important day है वर्ल्ड हार्ट डे। ये 29 September को मनाया जाता है। तो इस दिन देखिए लोगों को जो हार्ट इलनेस है यानी जो हृदय रोग है उससे संबंधित जो भी हेल्थ इश्यूज होते हैं उसके तरफ लोगों का ध्यान एक तरीके से आकर्षित करने के लिए ये मनाया जाता है। वर्ल्ड हेल्थ डे के द्वारा, वर्ल्ड हेल्थ डे जो है वो पहली बार ऑब्जर्व किया गया था 1999 में वर्ल्ड हार्ट फेडरेशन के साथ। फेडरेशन ने कोलैबोरेशन किया था इसमें वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के लिए। अब इसकी देखिए जो थीम रही वो है use heart for every heart. बहुत ही प्यारी थीम है, ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, थीम भी इंपॉर्टेंट होती है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए फ्रेंड्स अब शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। पहला क्वेश्चन है देखिए हमारा, Giorgia Meloni has become the first women prime minister of which country. तो जॉर्जिया मेलोनी जो है ये किस देश की पहली प्रधानमंत्री बनी है? सही आंसर हो जाएगा इटली यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो इटली देश की ये पहली महिला प्रधानमंत्री बनी, ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, वेरी इंपॉर्टेंट। अच्छा, यूनाइटेड किंगडम में भी अभी एक वुमेन प्राइम मिनिस्टर बनी है जिनका नाम है लिज ट्रस, ये ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, ये भी अभी हाल ही में यहाँ की प्राइम मिनिस्टर बनी है। जॉर्जिया मेलोनी जो है यहाँ की पहली वुमेन प्राइम मिनिस्टर बनी है सिंस वर्ल्ड वॉर सेकेंड। तो भी अभी तक यहाँ पे वर्ल्ड वॉर सेकेंड के बाद कोई भी वुमेन प्राइम मिनिस्टर नहीं बनी, इसलिए ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए हो जाएगा। इटली की बात करते हैं तो इटली यूरोप कॉन्टिनेंट में है, ये आप देख सकते हैं इटली की लोकेशन, कैपिटल है रोम, करेंसी है यूरो और यहाँ के प्रेसिडेंट का नाम है सर्जियो मत्तरेला। इसके अलावा कुछ और अगर हम प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट की बात करें तो देखिए अभी यूके में प्राइम मिनिस्टर बनी है लिज ट्रस। इसके अलावा केन्या में नए प्रेसिडेंट बने William Ruto. Prime minister of Papua New Guinea James Marape. Sheikh Mohammed Sabah Al Salem ये बने हैं नए प्राइम मिनिस्टर कुवैत के। दिनेश गुणवर्धने नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं श्रीलंका के और रानिल विक्रमसिंघे ये प्रेसिडेंट बने हैं श्रीलंका के। इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स, पहली वुमेन प्रेसिडेंट ऑफ हंगरी, तो हंगरी देश की पहली वुमेन प्रेसिडेंट बनी कैटलिन नोवाक। पहली वुमेन प्रेसिडेंट ऑफ तंजानिया, इनका नाम है सामिया सुलुहू हसन। तो ये हमारी इंपॉर्टेंट, अ, कुछ और अपॉइंटमेंट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country has granted citizenship to former US security contractor Edward Snowden? Snowden. तो किस देश ने अमेरिका के पूर्व सुरक्षा ठेकेदार एडवर्ड स्नोडेन को नागरिकता प्रदान की है? तो ये नागरिकता किसके द्वारा प्रदान की गई है फ्रेंड्स? तो करेक्ट आंसर देखिए हमारा यहाँ पे हो जाएगा Russia is the right answer. अच्छा फ्रेंड्स, रशिया से मैं आपको कुछ और न्यूज़ रिवाइज कराऊं तो जो रशियन लैंग्वेज डे है, ध्यान रखेंगे रशियन लैंग्वेज डे ये ऑब्जर्व किया जाता है सिक्स्थ ऑफ जून को। इसके अलावा, अ, रशिया, चाइना और ईरान के बीच में एक जॉइंट नेवल एक्सरसाइज हुई जिसका नाम क्या है, चिरू, ये एक्सरसाइज का नाम है, ये हमें ध्यान रखना है। रशिया ने दुनिया का जो सबसे लार्जेस्ट प्लेन था जिसका नाम था मरिया, इसे जो है वो डिस्ट्रॉय रशिया के द्वारा ही किया गया था। और रशिया की बात करें फ्रेंड्स तो रशिया की कैपिटल क्या है, मॉस्को, और यहाँ पे करेंसी जो है वो है रशियन रूबल। तो ये हमें याद रखिएगा। यहाँ पे फ्रेंड्स इसराइल से ध्यान रखिएगा, इसराइल के अभी रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर भी अपॉइंट हुए थे और जिनका नाम याद रखेंगे येर लेपिड। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, ध्यान रखेंगे। अब क्वेश्चन की बात करते हैं तो Snowden is one of the 75 foreign national, uh, nationals that have been granted, जिनको रशिया की सिटीजनशिप मिली है। अमेरिकी राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसी के ये पूर्व फॉर्मर जो है एम्प्लॉय हैं स्नोडेन, और सरकारी निगरानी कार्यक्रम का विवरण देने वाले जो क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स हैं उसको लीक करने के बाद अमेरिका में अभियोजन से बचने के लिए 2013 से जो है वो कहाँ पे रह रही हैं, रशिया में रह रही हैं।
तो रशिया की बात यहाँ पे हो गई थी। प्राइम मिनिस्टर देखिए मिखेल मिशुतीन। रशिया जो है वो एरिया अकॉर्डिंग वर्ल्ड की लार्जेस्ट कंट्री है, लेकिन अगर हम पॉपुलेशन की कैटेगरी में बात करते हैं तो उसमें रशिया आता है ninth most populous country in the world और यूरोप में सबसे ज़्यादा पॉपुलस कंट्री यानी सबसे बड़ी जनसंख्या वाला देश है यूरोप में रशिया। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, housing and urban affairs has launched Swachh Toycathon, centre for creative learning and dash is the knowledge partner. तो इसमें देखिए अभी हा-, हाल ही में जो हाउसिंग अर्बन मिनिस्ट्री है उन्होंने स्वच्छ टॉयकथॉन जो है इसे लॉन्च किया है। अब इसके लिए जो नॉलेज पार्टनर में एक तो सेंटर फॉर क्रिएटिव लर्निंग है और दूसरा यहाँ पे बताना है तो आईआईटी यहाँ पे देखिए कौन सा हो जाएगा। तो सही आंसर हमारा है यहाँ पे आईआईटी, आईआईटी गांधीनगर हमारा बिल्कुल सही आंसर है। अच्छा फ्रेंड्स, यहाँ पे हम कुछ और आईआईटीज़ की बात करें तो जैसे आईआईटी मद्रास, तो आईआईटी मद्रास ने अभी क्लीन सेप्टिक सेप्टिक टैंक्स को क्लीन करने के लिए रोबोट्स को डेवलप किया था और उसे नाम क्या दिया था ये भी ध्यान रखेंगे, होमोसेप जो है उसे नाम दिया गया था। इसके अलावा आईआईटी मद्रास के द्वारा ही एक्वा मैप जो वाटर मैनेजमेंट पॉलिसी सेंटर है इसे आईआईटी मद्रास ने ही लॉन्च किया था। Then IIT, IIT की बात करती हैं, आईआईटी मद्रास ने अनाउंस किया था एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ई सोर्स जिससे कि ई वेस्ट जो है उसको टैकल किया जा सके। एंड आईआईटी मद्रास ने ही डेवलप किया था एआई बेस्ड एल्गोरिथम और ये क्या मदद करेगा, जो कैंसर कॉजिंग सेल है उनके आइडेंटिफिकेशन के लिए ये जो है वो मदद करेगा। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे अगर बात करें आईआईटी हैदराबाद की, तो आईआईटी हैदराबाद ने बहुत ही सस्ती कोविड नाइन्टीन टेस्टिंग किट जो है वो लॉन्च करी थी या डेवलप करी थी कह लीजिए, जिसको नाम दिया गया था आई कोवी होम। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ होगी फ्रेंड्स, इसको ध्यान रखिएगा। अब क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग। तो हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर जो मिनिस्ट्री है उन्होंने स्वच्छ टॉयकथॉन लॉन्च किया। ये एक यूनिक कंपटीशन है जिसमें इन्वॉल्व होंगे जो टॉयज़ बनाते हैं वेस्ट से, वो सब चीज़ें जो है वो इसमें इन्वॉल्व होंगी। इस कंपटीशन को होस्ट कौन करेगा, my government innovative India portal. जो नॉलेज पार्टनर है इस इनिशिएटिव के लिए वो है the centre for creative learning और आईआईटी गांधीनगर। तो ये फ्रेंड्स हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, who has inaugurated the integrated cryogenic engines manufacturing facility of Hindustan Aeronautics Limited in Bengaluru. तो किसके द्वारा बताना है कि इसको जो है वो इसको इनॉग्रेट किया गया है कहाँ पे, बेंगलुरु में। तो इसे इनॉग्रेट किया है हमारी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा जो है इसे इनॉग्रेट किया गया है। अच्छा फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर हम और मिनिस्टर की बात करें तो चलिए अमित शाह जी के ऊपर बात कर लेते हैं। सबसे पहले इनके पास तो होम मिनिस्ट्री है और इनके पास मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन है।
अमित शाह जी के द्वारा ही, अमित शाह जी ने डेयरी कोऑपरेटिव कॉन्क्लेव को इनॉग्रेट किया कहाँ पर? तो इन्होंने इसे गंगटोक में इनॉग्रेट किया है। इसके अलावा अमित शाह जी के द्वारा ही जो है स्वामी रामानुजाचार्य जी की जो स्टैचू है, जिसे स्टैचू ऑफ पीस कहा गया है, उसको इन्होंने अनवील किया। अमित शाह जी के द्वारा ही सी ए पी एफ ई आवास जो पोर्टल है, इसे दिल्ली में जो है अनवील किया गया। तो ये हमें न्यूज़ ध्यान रखनी है अमित शाह जी से। अब क्वेश्चन की तरफ बात कर लेते हैं। तो जो क्रायोजेनिक इंजन्स हैं इनको कहाँ यूज़ किया जाएगा? तो इनका यूज़ इसरो के द्वारा किया जाएगा। उनकी सैटेलाइट लॉन्च ऑपरेशंस में इन इंजन्स को यूज़ किया जाएगा। इसके अलावा ऑल्सो प्रेसिडेंट के द्वारा फाउंडेशन स्टोन रखा गया South Zonal Institute of Virology virtually at L A H A L. तो इसकी आधारशिला भी रखी है प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी ने ही। इसके अलावा बात करें फ्रेंड्स इसरो की, तो इसरो की स्थापना हुई 15 अगस्त 1969, हेडक्वार्टर है बेंगलोर में और इसके फर्स्ट चेयरमैन या इसके फाउंडर कौन थे? विक्रम साराभाई जी। टेंथ चेयरमैन जो प्रेजेंट टाइम में है उनका नाम है S Somanath. Aryabhata India's first satellite जिसे लॉन्च किया गया था 19 अप्रैल 1975 में। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन है friends, Ministry of State for Social Justice and Empowerment, जिनका नाम है प्रतिमा भौमिक, इनके द्वारा एक, इनके द्वारा लॉन्च किया गया एक Indian sign language dictionary mobile application. बताना है कि इस एप्लीकेशन को क्या नाम दिया है। तो इस एप्लीकेशन को नाम दिया है फ्रेंड्स साइन लर्न। क्वेश्चन एक तरीके से ये बन सकता था कि ये एप्लीकेशन किसके द्वारा लॉन्च की गई, आंसर होता प्रतिमा भौमिक जी ने जो है इसे लॉन्च किया है। ये जो एप्लीकेशन है बेस्ड है इंडियन साइन लैंग्वेज डिक्शनरी पे और इसमें देखिए कंटेन है टेन थाउजेंड वर्ड्स, तो इसमें दस हज़ार शब्द हैं। इसका उद्देश्य ये है कि जो I S L है इंडियन साइन लैंग्वेज डिक्शनरी, उसको ईजी एक तरीके से जनता के लिए आसानी से जो है वो उसे उपलब्ध कराना, ये इसका जो है मेन उद्देश्य है। कुछ और इन्फॉर्मेशन की बात करें एप्लीकेशन से रिलेटेड देखिए तो यूनियन मिनिस्टर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने अनाउंस किया था अभी हाल ही में वन वीक वन लैब, जो कि बेस्ड था campaign to showcase technological breakthrough and innovations. इसके अलावा धर्मेंद्र प्रधान जी ने स्केल नाम से एक एप्लीकेशन को लॉन्च किया। डॉक्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा लॉन्च किया गया dashboard of the department of science and technology. तो फ्रेंड्स ये भी हमें एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन में कुछ एडिशनल न्यूज़ ध्यान रखनी है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which union minister has launched indigenously developed A V G A S hundred L L a special aviation fuel for piston engine aircraft and unmanned aerial vehicles. तो ये एक तरीके से इसको स्वदेशी रूप से बताना है कि किसके द्वारा जो है इस एक तरीके का ये विमानन ईंधन है जिसे लॉन्च किया गया है। तो किसके द्वारा इसे लॉन्च किया गया है?
तो सही आंसर है हमारा यहाँ पे हरदीप सिंह पुरी जी के द्वारा जो है फ्रेंड्स इसे लॉन्च किया गया है। अच्छा, हरदीप सिंह पुरी से हम कुछ और न्यूज़ की बात करते हैं तो इन्होंने जो है वो निपुण, जो प्रोग्राम है, निपुण जो प्लेटफॉर्म इसे भी लॉन्च किया था, जिसमें निर्माण वर्कर्स की जो स्किल्स है उनको प्रमोट करने के लिए इसमें वर्क किया गया। इसके अलावा इनके द्वारा ही स्वनिधि जो महोत्सव है इसे भी इन्होंने लॉन्च किया। हरदीप सिंह पुरी के द्वारा ये ध्यान रखेंगे, ये जो स्पेशल एविएशन फ्यूल है इसको भी इनके द्वारा ही लॉन्च किया गया है। The fuel has been developed, इसको इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के द्वारा जो है इसे डेवलप किया गया है। जो उनकी वडोदरा में उनकी रिफाइनरी है वहाँ पे इसको डेवलप किया गया, इसको विकसित किया गया। करंटली जो है इंडिया इंपोर्ट करता है इस टाइप का एविएशन फ्यूल यूरोपियन कंट्रीज से, लेकिन जब ये अपने ही देश में, देखिए अपने ही देश में बनने लगेगा तो इसे इंपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की बात करते हैं, ये एक इंडियन गवर्नमेंट के स्वामित्व में एक ऑयल और गैस एक्सप्लोरर प्रोड्यूसर जो है वो कंपनी है। इसकी स्थापना हुई 1959 में, हेडक्वार्टर जो है इसका न्यू दिल्ली में है। इसके चेयरपर्सन है श्रीकांत माधव वैद्य। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which campaign has been announced by union minister Jitendra Singh to showcase the technological breakthroughs and innovation. तो कौन सा प्लेटफॉर्म है जिसे जितेंद्र सिंह ने लॉन्च किया, जिसमें जो टेक्निकल ब्रेक थ्रू यानी तकनीकी सफलता है, नवाचार है, उनको प्रदर्शित यहाँ पर किया जाएगा। इसके लिए कौन सा हमें बताना है कैंपेन की घोषणा की डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने, और उस कैंपेन को नाम दिया है one week one lab campaign. Question उल्टा भी बन सकता था कि one week one lab campaign जो है किसके द्वारा अनाउंस किया गया है। ये जो कैंपेन है ये देश भर में 37 काउंसिल ऑफ साइंटिफिक और इंडस्ट्रियल रिसर्च लैब्स जो इंस्टीट्यूट हो गए उन सभी में आयोजित किया जाएगा। और उन्होंने नई दिल्ली में पहली बार C S I R leadership meet जो है इसकी घोषणा भी की है। तो याद रखेंगे फ्रेंड्स, किसने करी है? डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which of the ministry has developed a Jaldoot application, और ये एप्लीकेशन किस लिए है? To capture the water level of selected wells in a village across the country. तो ये जो गांव में चयनित कुएं होंगे वहाँ का जल स्तर को पता लगाने के लिए कि कितना वहाँ पे वाटर लेवल है, उसके लिए जलदूत एप्लीकेशन को डेवलप किया है किसने? तो आंसर हो जाएगा मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा इस एप्लीकेशन को डेवलप किया गया है। अब इसमें देखिए क्या होगा कि जो ग्राम रोजगार सहायक हैं, ग्राम रोजगार सहायक को साल में दो बार, एक प्री मानसून एक मानसून के बाद, तो जो भी सिलेक्टेड कुएं होंगे उनको जल स्तर को मापने के लिए इसका यूज़ किया जाएगा। इसके बाद क्या होगा कि पंचायत जो है उनको एक एग्जैक्ट, इनको एक मजबूत डेटा मिलेगा, जिस डेटा को यूज़ करके वहाँ पे जो प्लान्स होंगे, आने वाले प्लान्स होंगे वो बनाए जा सकेंगे कि कितना वहाँ का वाटर लेवल है, किस अकॉर्डिंग वहाँ का प्लान बनाना चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है S and P Global has projected India's fiscal year 23 GDP growth at what percent. तो इन्होंने कितने परसेंट जो है वो जीडीपी जो ग्रोथ है उसको, उसका अनुमान लगाया है। तो इनके द्वारा जो अनुमान लगाया गया है वो है फ्रेंड्स 7.3% का। तो 7.3% का जो है इन्होंने जीडीपी ग्रोथ में अनुमान लगाया है और अगले फिस्कल, अगले वित्त वर्ष में 5% तक जो इन्फ्लेशन है, जो मुद्रास्फीति है, उसको गिरने का यानी उसके कम होने का भी जो है वो इनके द्वारा अनुमान लगाया गया है। तो ये एक अनुमान होता है, देखिए ये एस्टीमेट लगाया जाता है, लेकिन एग्ज़ाम में पूछा जाता है। जैसे वर्ल्ड बैंक की बात करते हैं तो वर्ल्ड बैंक ने फिस्कल ईयर 23 के लिए जो अनुमान लगाया जीडीपी के लिए वो है 7.5% और फिस्कल ईयर 24 के लिए जो अनुमान लगाया वो है 7.1%। ऐसे ही मूडीज़ ने 8.8% का अनुमान लगाया। तो आप देख सकते हैं कि अलग-अलग कंपनीज़ के द्वारा जो है अलग-अलग जो है एस्टीमेट लगाए जाते हैं। तो ये हमें friends exam point of view से इनको ज़रूर ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आर्यदन मोहम्मद का हाल ही में देखिए 87 वर्ष की आयु में जो है निधन हो गया, वह क्या थे? तो उनके बारे में बताना है। तो फ्रेंड्स करेक्ट आंसर हो जाएगा वे एक पॉलिटिशियन थे। तो इनका जो है अभी हाल ही में निधन हुआ है। उन्होंने 1977 में जो केरल लेजिस्लेचर असेंबली है वहाँ से, वहाँ पे नीलामपुर सीट जो है मलप्पुरम डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ से उन्होंने अपनी सीट जीती थी। ऑल्सो देखिए 1918 में वो वाम लेफ्ट फ्रंट ग्रुप का भी हिस्सा थे और ई के जो नैयर कैबिनेट है उसमें भी वो कैबिनेट मंत्री रहे थे। तो इनका संबंध है पॉलिटिशियन से। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन क्या है हमारा, Hitachi Astemo has installed its India's first solar power plant in which state. तो इन्होंने किस राज्य में जो है अपना पहला सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया है? तो इन्होंने स्थापित किया है फ्रेंड्स महाराष्ट्र स्टेट में। तो Maharashtra is the right answer. अच्छा फ्रेंड्स, महाराष्ट्र से कुछ और अगर न्यूज़ की रिवाइज करते हैं तो एक लोन स्कीम है जिसका नाम है जीवला। तो इस लोन स्कीम को लॉन्च किया था महाराष्ट्र डिपार्टमेंट ऑफ प्रिजन्स के द्वारा। महाराष्ट्र स्टेट ने ही एम टी एस जो एप्लीकेशन है यानी जो माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम एप्लीकेशन है इसे लॉन्च किया है। महाराष्ट्र सरकार के द्वारा ही चलो मोबाइल एप्लीकेशन और स्मार्ट कार्ड को लॉन्च किया गया। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे अगर हम बात करें उड़ीसा स्टेट से, तो चलिए मैं आपको उड़ीसा से भी दो तीन न्यूज़ रिवाइज़ करवा देती हूँ। तो उड़ीसा के द्वारा जो है वो उड़ीसा में एक फेस्टिवल सेलिब्रेट हुआ था जिसको नाम दिया था सिथल सात सतसी फेस्टिवल। ये कहाँ सेलिब्रेट होता है? उड़ीसा में। उड़ीसा ने जो है वो उड़ीसा में इंडिया का पहला ओलंपिक वैल्यूज़ एजुकेशन को लॉन्च किया। ये कहाँ किया गया? उड़ीसा में किया गया। इंडिया की जो पहली ट्राइबल हेल्थ ऑब्जर्वेटरी है इसे भी सेटअप कहाँ किया गया? उड़ीसा में इसे सेटअप किया गया। उड़ीसा डे कह लीजिए या फिर इसको एक और नाम से कहते हैं उत्कल दिवस। ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये फर्स्ट अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है। तो ये फ्रेंड्स हमें कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ ध्यान रखनी है उड़ीसा स्टेट से। अब वापस क्वेश्चन की बात आती है तो इसका आंसर था महाराष्ट्र। जो हिताची एस टेमो है इन्होंने इंडिया का पहला सोलर पावर प्लांट जो है महाराष्ट्र के जलगांव मैन्युफैक्चरिंग प्लांट में इसको इंस्टॉल किया है। Three megawatt solar power plant will be built, इसको बिल्ड किया गया है पूरे forty three thousand three hundred one square metre के एरिया में। महाराष्ट्र की बात करते हैं तो इसकी फॉर्मेशन फर्स्ट में 1960 को हुई। कैपिटल इसकी है मुंबई। गवर्नर है यहाँ के भगत सिंह कोश्यारी। चीफ मिनिस्टर है Eknath Shinde. Chandoli national park, Naigaon national park, Sanjay Gandhi national park, Tadoba national park, ये सभी है आपके महाराष्ट्र स्टेट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है which international airport has been awarded the airport service quality award 2022 by the airport council international. तो जो एयरपोर्ट सर्विस क्वालिटी अवार्ड है फ्रेंड्स, ये इस अवार्ड से सम्मानित किसे किया गया है? तो आंसर हो जाएगा कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट को इससे सम्मानित किया गया है। ये जो अवार्ड है ना फ्रेंड्स, इसको कंसीडर किया जाता है highest honour in the global aviation sector. Airport से रिलेटेड कुछ और इन्फॉर्मेशन की बात करें तो देखिए अभी चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम चेंज करके हुआ है, शहीद भगत सिंह जी के नाम पर रखा गया है। एक एमओयू साइन हुआ अंडमान निकोबार कमांड और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के बीच में to boost inter island connectivity under the Udan scheme. तो इंटर आइलैंड कनेक्टिविटी को बूस्टअप करने के लिए ये एमओयू साइन हुआ। कतर का जो हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसे वर्ल्ड का बेस्ट एयरपोर्ट जो है वो नामित किया गया वर्ष 2022 के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2023 winners of breakthrough prizes dubbed the Oscar of sciences. इसको ऑस्कर ऑफ साइंस के नाम से भी जानते हैं और अभी हाल ही में ये प्राइज़ की अनाउंसमेंट हुई है और बताना है कि हु वर या were the founder of breakthrough prizes. तो इसके फाउंडर कौन थे? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है सर्जी ब्रिन, मार्क जुकरबर्ग और यूरी मिलनर, ये तीनों ही जो है ब्रेक थ्रू पुरस्कार के संस्थापक थे। तो फ्रेंड्स इसके आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव. अब ये पुरस्कार किसे मिला है ये हमें भी ध्यान रखना है। तो देखिए तीन कैटेगरी में हमें याद रखना है। फर्स्ट इज मैथमेटिक्स, जिसमें मिला है डेनियल स्पेलमैन को। फंडामेंटल फिजिक्स में ये अवार्ड मिला है Charles Bennett, Gilles Brassard, David Duchet and Peter Shor को। नेक्स्ट कैटेगरी है लाइफ साइंसेज, जिसमें अवार्ड मिला है क्लिफोर्ड ब्रेगवेन और एंथनी हाईमैन को। तो हमें ये तीनों कैटेगरीज में ध्यान रखना है, ये पूछ सकते हैं फ्रेंड्स। और इस प्राइज़ के फाउंडर की नाम ध्यान रखेंगे। सबसे पहली बार 2012 में जो है ये अवार्ड दिया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which actress will be honoured with Dada Saheb Phalke award 2022? तो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से किस अभिनेत्री को सम्मानित किया जाएगा? तो करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स आशा पारेख जी को सम्मानित किया जाएगा। तो वेटरन एक्ट्रेस आशा पारेख को फिफ्टी सेकेंड नंबर के दादा साहेब फाल्के, अ, से सम्मानित किया जाएगा। वर्ष 2019 के लिए इनको मिलेगा, ये ध्यान रखिएगा। मिलेगा कब? 2022 में, लेकिन 2019 के लिए मिल रहा है। और आशा पारेख जी एक प्रसिद्ध एक्ट्रेस, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और इंडियन क्लासिकल एक कुशल भारतीय जो क्लासिकल डांसर हैं आशा पारेख। दादा साहेब फाल्के जो है सिनेमा की फील्ड में सबसे हाईएस्ट अवार्ड है इंडिया का। ये एनुअली दिया जाता है नेशनल फिल्म अवार्ड्स, अ, सेरेमनी के तहत by the directorate of film festival और इसे ministry of information and broadcasting इसे ऑर्गेनाइज करता है। इसकी स्थापना हुई थी 1969 में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है who has been appointed as a non executive independent director of leading fintech platform, जो कि प्लेटफॉर्म का नाम है स्टेशफिन। तो फ्रेंड्स बताना है कि इसके अभी नॉन एग्जीक्यूटिव इंडिपेंडेंट डायरेक्टर कौन अपॉइंट हुए हैं? तो करेक्ट आंसर है हमारा यहाँ पे विजय जसूजा। इसके अलावा फ्रेंड्स अगर हम बाकी ऑप्शंस की बात करें जैसे अजय कुमार सूद, तो अजय कुमार सूद ये प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र बने हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के। जसलीन कोहली की बात करें तो मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनी है डिजिट इंश्योरेंस कंपनी की। विक्टर ऑर्बन की बात करते हैं तो विक्टर ऑर्बन जो है हंगरी देश के प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट हुए हैं। तो ये हमें अदर ऑप्शन से ध्यान रखनी है। अब देखिए हमारे पास तो यहाँ पे कुछ और अपॉइंटमेंट्स के बारे में रिवाइज कर लेते हैं। तो अभी ऑफिसर देखिए बंदारू विल्सन बाबू, ये अभी मेडागास्कर में इंडिया के नेक्स्ट एम्बेसडर अपॉइंट हुए। सीएसबी बैंक लिमिटेड ने अपॉइंट किया प्रलय मोंदेल को एमडी और सीईओ बैंक का। संजय कुमार वर्मा ये इंडिया के नेक्स्ट हाई कमिश्नर बनी है फ्रेंड्स कनाडा देश में, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, for the first time team world beat team Europe to win the Laver Cup 2022, in which city the Laver Cup was held. देखो क्वेश्चन थोड़ा सा मैंने डिफरेंट तरीके से करा कि पहली बार टीम वर्ल्ड ने टीम यूरोप को हराकर लेवर कप जीता। कौन सी टीम जीती ये भी हमें ध्यान रखना है। टीम वर्ल्ड जीती है इसमें लेवर कप में। इसका जो आयोजन है वो कहाँ पे किया गया था? तो लंदन में इसका आयोजन किया गया था। लेवर कप एक इंटरनेशनल इंडोर हार्डकोर्ट टूर्नामेंट है जो कि टीम यूरोप और टीम वर्ल्ड के बीच में खेला जाता है और जीता कौन है इसमें? Team world. Players from all continents Europe को छोड़कर वो टीम वर्ल्ड को रिप्रेजेंट करते हैं। इस बार लेवर कप का जो है वो फिफ्थ एडिशन हुआ था और पहला एडिशन कब हुआ था? 2017 में जो है इसका पहला एडिशन हुआ था। फ्रेंड्स इसी के साथ हमारे क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं सारे। आप कुछ स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस कवर कर लेते हैं।
पहला क्वेश्चन है which soil is used for cotton cultivation. तो कॉटन कल्टीवेशन के लिए यानी कपास की खेती के लिए जो है वो कौन सी मिट्टी यूज़ की जाती है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ब्लैक सॉइल जो है वो यूज़ की जाती है। ब्लैक सॉइल की बात करते हैं तो ब्लैक सॉइल में देखिए हाई परसेंटेज होता है ह्यूमस का, फॉस्फोरिक एसिड का और फॉस्फोरस का, एज वेल एज इसमें अमोनिया की भी मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है, काफ़ी हाई परसेंटेज होता है। नेक्स्ट है what was the capital of India before Delhi. तो दिल्ली से इंडिया की कैप-, दिल्ली से पहले इंडिया की कैपिटल क्या थी? तो आपका आंसर होगा कोलकाता। यूनिट ऑफ प्रेशर यानी दाब का मात्रक क्या होता है? तो उस दाब का मात्रक होता है पास्कल। नेक्स्ट है on which river is Almatti Bandh situated. तो फ्रेंड्स बात करते हैं जो अलमाटी डैम है ये आपका कौन सी रिवर पर सिचुएटेड है? तो सही आंसर हो जाएगा हमारा कृष्णा रिवर पे सिचुएटेड है। और अगर हम बात करें कौन सी स्टेट में है, ये भी हमें ध्यान रखना है, तो ये है कर्नाटका स्टेट में। कंप्यूटर का फादर या फादर ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर का पिता किसे कहा जाता है? Charles Babbage. देन इसके बाद है when is national youth day celebrated. तो नेशनल यूथ डे कब मनाया गया है? तो फ्रेंड्स करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ट्वेल्थ ऑफ जनवरी को जो है नेशनल यूथ डे सेलिब्रेट किया गया। अब अगर हम इसकी थीम की बात करते हैं तो थीम रही थी फ्रेंड्स इसकी इस बार की integrated solidarity creating a world for all ages. तो ये इसकी रही थी फ्रेंड्स थीम। इसके बाद है फेमस बुक है डिस्कवरी ऑफ इंडिया और इसके ऑथर कौन थे? Jawaharlal Nehru ji. Postal system was practised by which ruler, यानी डाक प्रथा का जो प्रचलन है वो किस शासक के द्वारा किया गया था? आंसर हो जाएगा शेरशाह। 1564 में किस शासक ने जो जजिया टैक्स है, जजिया करता उसको समाप्त कर दिया था? तो अकबर के द्वारा समाप्त किया गया था। हाँ फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए आज के क्वेश्चंस में पहला क्वेश्चन है who among the following is known as the father of Indian pre history. तो भारतीय पूर्व इतिहास के पिता के रूप में किन्हें जाना जाता है? तो आप लोग मुझे ज़रूर कर, कमेंट करके बताएंगे। सेकंड क्वेश्चन है who was the founder of Shunga dynasty, Shunga वंश का संस्थापक कौन था? तो फ्रेंड्स ये दो क्वेश्चन आप लोगों के लिए है। मैं आशा करती हूँ कि आज के भी, अ, पूरे की पूरी वीडियो से आपको काफ़ी सारी जानकारी मिली होगी। ऐसे ही फ्रेंड्स आप लोग पढ़ते रहें। Thank you so much for watching this video.